गुड इमनिंग गाईज मैरा हुल और आप देख रहे हैं मैरे यूटूब चैनल आईये सताओ नकर गाईज अज किस वीडियो सेशन में ट्रांसलीशन के उपर बात करने वाले हैं आप मेरी पीछे देख रहा हूँ कि डबल स्ट्रक्चर अक्सर जो लोग है इसमें पूछ लेते हैं कि इसका ट्रांसलीशन क्या होगा उसमें दो दो एक्षन होगे इसली इसका नाम क्या हूँ रहा है डबल स्ट्रक्चर हो रहा है और यह past से related होगा तो सबसे पहले मैं ऐसे बता दू ऐसे आपसे पुछता है कि बताओ मेरे station पहुचने के पहले गाड़ी खुल चुपी थी या फिर हम लोग ऐसे भी बोलते हैं डक्टर के आने के पहले रोगी मर चुका था तो यानी इसमें दो-दो एक्षन हो रहा है ऐसे रे translation को आप कैसे बनाओगे तो उसके लिए मैं एक structure दे देता हूँ पहले हम लोग लिखते हैं subject सबसे पहले हम लोग लिखेंगे subject ठीक है इसके बाद हम लोग लिखेंगे had इसके बाद past participle third form of the verb इसके बाद आपको next लिख रहा है अगर object है rest word है तो लिखेंगे otherwise छोड़ देंगे फिर आपको यहां करना है v4 इसके बाद again subject आपको देना है और फिर v2 डालना है अगर आगे object दिया हुआ है तो देंगे rest word दिया है तो देंगे otherwise छोड़ देंगे यह हमारा हो जाएगा क्या structure इसमें कितने subject आ रहे हैं? दो आ रहे हैं subject had भी थरी आपजेक्ट फिर से बीफोर subject भी टू और आपजेक्ट जब दो एक्षन क्या होता है? finished होता है past time में तो दोनों में जो सबसे पहले action finished होगा उसको perfect आमें में में करते हैं और बाद वाला को past indefinite में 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 करते हैं एक example मैं लेता हूँ मेरे जाने के पहले आने कर लेते हैं आने के पहले वह खाना खा चुकी थी मेरे आने के पहले वाक खाना खा चुकी थी चलिए ऐसे एकर sentence आता है न तो बहुत असानी से में लोग बनाएंगे सबसे पहले क्या लिखना है subject लेकिन subject दो है इसमें मेरे आने के पहले यानि मैं आया और एक है वह खाना खा चुकी यानि एक मैं आया और एक खाना वह खा ले दोनों में काम कौन पहले हुआ क्या मैं पहले आया यानि पहले subject लिखना तो subject वह लड़की है इसलिए क्या लिखेंगे C, फिर क्या लिखना है head लिखना है head लिखिए इसके बाद फिर verb थिरी देना है खाना, खाना का eat होता है eat का भी थिरी eaten ठीक है? eaten, ठीक है ना? इसके बाद क्या खाई? खाना खाई, तो food लिख दीजिए she had eaten food she had eaten food अब कब खाई? पहले खाई तो पहले के लिखना है? before डाल देना है before डाल दिए अच्छा, अब subject डालना है तो आया कौन भाई? मेरे आने के पर यानि मैं आया, तो फिर क्या लिखेंगे? I और फिर वर्व देना है, तो भीटू लगाना है तो आना का हो गया कम, कम का भीटू हो गया के तो यहाँ बन जाएगा she had eaten food before I came, is it clear? इसी तरह से आप से पूछे जाते हैं लोग आप से पूछे लेते हैं मैं इसे एरेस कर रहा हूँ लोग आप से पूछते हैं बता डॉक्टर के आने के पहले रोगी मर चुका था डॉक्टर के आने के पहले रोगी मर चुका था यानि इस संटेंस में हम लोग देख रहे हैं क्या कि जो डॉक्टर साहब है अभी आये नहीं उनके पहले ही रोगी खुदा के वास्ते उपर चला गया अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे कि दोना में काम कौन हुआ तो पहले रोगी मरा है ना रोगी मरा पहले तो रोगी के हम लोग क्या लिखते हैं पैसंट तो यहाँ पर जब हम इसको बनाएंगे तो लिखेंगे दपैसंट इसके बाद फिर क्या देना है हैड लगाना है फिर क्या देना है वर्ब थेरी देना है तो मरना मरना का होता है डाई तो इसका विथरी बनाते हैंगे डाइट इसके बाद कम मारा कैसे मारा है तो नहीं लिखा हुए तो दो पेसेंट है डाइट कम मारा भाई पहले मारा इसलिए यहां पर अब इसको लगाना है बीफोर अब फिर आया कॉन तो देख रहें डॉक्टर सावाएं दो डॉक्टर केम ठीक है यहीं डॉक्टर का डॉक्टर हो गया और आना का कम का वीटू बनाएंगे केम क्योंकि वीटू मेंसिन करना है इसी तरह का एक और सिंटेंज हम लोग चलेंगे इरीज कर रहें पुलिश के आने के पहले चोर भाग चुका था पुलिश के आने के पहले चोर भाग चुका था अब यहां पर दो एक्षिन हो रहा है ना एक पुलिश हार ही है दूसरा चोर भाग ला तो दोनों में पहले एक्षिन कोन हुआ तो देखे चोर भाग गया तो सबसे पहले हम उस एक्षिन को मेंसिन करेंगे और चोर का होता है दथीव लेक लीजिए दथीव फिर क्या देना है? हैड देना है तो head लगा देजी और भागना भागना का होता है run away भीथरी भी इसका run होता है run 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 to run away यानि the thief head run away चोर भाग गया कब भागा पहले भागा इसलिए यहाँ पर लगाएंगे before तो फिर क्या हुआ पूलीस आया यही न तो अब यहाँ लिखेंगे इस तरह से अगर sentence आयेगा तो उमीद मैं कर रहा हूँ आपसे कि आप बना लेंगे आप मुझे कमेंट करके बताना कि ये वीडियो आपको कितना अच्छा लगा अगर आप मैरे चैनल पर पहली बार विजिट किये हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा बेल आइकन को प्रेश कर ले ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले बेडियो को अंद तक देखने के लिए आप शबी को सुक्रिया थेंक्यू